हेलो फ्रेंड्स, मैं समिता स्वागत करती हूँ आप सभी का अपने चैनल पर। फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम देखेंगे net fabric पर boat neck princess cut blouse की कटिंग और स्टिचिंग। तो देखिए, तीनों फैब्रिक लिए हैं। सबसे पहले हमें अस्तर के फैब्रिक पर मेजरमेंट लेना है। तो जितनी आपकी चेस्ट है, चेस्ट का चौथा करते हैं प्लस डेढ़ इंच करते हुए हमें कपड़े को फोल्ड कर लेना है और फोल्ड को अपनी तरफ करते हुए मेजरमेंट लेंगे। तो सबसे पहले हमें नीचे से फैब्रिक को सीधा कर लेना है। एक लाइन ड्रॉ करते हुए फैब्रिक को सीधा कर लेंगे। अब तैयार ब्लाउज की लेंथ मेरी 12.5 इंच है तो एक इंच बढ़ा कर लेते हैं। आपकी जो भी लेंथ आएगी उसे एक इंच बढ़ा कर ही लीजिएगा। बोट नेक के हिसाब से शोल्डर लिया है मैंने सेवन इंच, आर्म होल लिया है मैंने सेवन इंच। स्क्रीन पर दिए हुए मेजरमेंट के अनुसार मैं ये बैक पार्ट की कटिंग कर रही हूँ। आप चाहे तो अपना मेजरमेंट ले सकते हैं। अब चेस्ट हमारा थर्टी सिक्स आ रहा है तो उसका चौथा आएगा नाइन पॉइंट फाइव इंच और डेढ़ इंच मार्जिन का। एक इंच पर हम आर्म होल की गोलाई दे देंगे हल्के हाथों से। ये boat neck blouse है तो शोल्डर को हाफ इंच डाउन कर लेना है और ऐसे हम तिरछी लाइन ड्रॉ कर लेंगे। अब हमें कमर का मेजरमेंट लेना है। कमर हमारे थर्टी आ रही है तो उसका चौथा आएगा सेवन पॉइंट फाइव इंच, एक इंच बैक पार्ट की प्लेट्स के लिए और डेढ़ इंच मार्जिन का। हम आप चाहे तो मार्जिन दो इंच की भी रख सकते हैं। देखिए, इसी तरह से हमारी बैक पार्ट की मार्किंग कंप्लीट हो चुकी है। अब हमने जैसे मार्किंग की है उसी के अकॉर्डिंग कट कर लेना है और फ्रंट पार्ट निकालेंगे। फ्रंट पार्ट कट करते वक्त जितने हमने बैक पार्ट की फोल्डिंग रखी है उसे डेढ़ इंच बढ़ाकर फोल्ड कर लेना है कपड़े को और नीचे से एक लाइन ड्रॉ करते हुए कपड़े को हम सबसे पहले सीधा कर लेंगे। ये princess cut blouse है तो पौने एक इंच ऊपर की तरफ लेते हुए ऐसे हमें एक लाइन ड्रॉ कर लेनी है और front open है तो फ्रंट की तरफ से हमें हाफ इंच पर एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे। अब दोनों लाइन छोड़ते हुए हमें बैक पार्ट रखना है और as it is back part को हमें मार्किंग कर लेनी है। जैसे हमने बैक पार्ट की कटिंग की है उसी के बराबर से मार्किंग कर लेंगे। देखिए, जैसे हमने बैक पार्ट की कटिंग की है उसी के बराबर से मार्किंग कर लेनी है और फ्रंट के आर्म होल की गोलाई देनी है। तो चेस्ट की और आर्म होल की लाइन ड्रॉ कर लेंगे और पौने एक इंच अंदर की तरफ लेते हुए हमें इसे एक तिरछी लाइन ड्रॉ कर लेनी है और यहाँ से हमें एक इंच पर आर्म होल की गोलाई दे देंगे फ्रंट पार्ट के, लेकिन हम फ्रंट पार्ट के आर्म होल की स्टिचिंग के बाद ही कट करते हैं। अब हमें नेक का मेजरमेंट लेना है। विड्थ में रख रहे मैं 4.5 इंच और लेंथ में रखा है मैंने 4 इंच और नीचे से विड्थ में 4.5 इंच रखते हुए ऐसा हम एक चौकोन बॉक्स तैयार कर लेंगे और बोट नेक का शेप दे देना है हल्के हाथों से। देखिए, इसी तरह से बोट नेक का शेप दे देंगे। अब हमें प्रिंसेस कट का मेजरमेंट लेना है तो नीचे से विड्थ में लिया है मैंने 3.5 इंच और ऊपर से डाट का आ रहा है मेरा 9.5 इंच पर और सेंटर से पौना चार इंच सामने की तरफ लेते हुए ऐसे हमें नीचे से एक सीधी लाइन ड्रॉ कर लेंगे और ये लाइन हमें आर्म होल की तरफ ले जानी है।
अब नीचे से मैंने विड्थ में रखा है डेढ़ इंच और लेंथ में रखा है मैंने टू इंच और आर्म होल की तरफ से हाफ इंच सामने की तरफ लेते हुए ऐसे प्रिंसेस कट का हमें शेप दे देंगे हल्के हाथों से। अब आर्म होल की तरफ से सिलाई मार्जिन का हाफ इंच बढ़ा लेना है और नीचे से डाट का डेढ़ इंच बढ़ा लेते हैं और ऐसे हमें तिरछी लाइन ड्रॉ कर लेंगे। नीचे से फैब्रिक को ऐसे छाट लेना है। देखिए इसी तरह से हमारे प्रिंसेस कट पार्ट की मार्किंग कंप्लीट हो चुकी है। अब आर्म होल हम फ्रंट का नहीं कट करेंगे, बैक का ही कट करेंगे। फ्रंट का आर्म होल हम स्टिचिंग के बाद कट करते हैं। अब नीचे से भी कपड़े को छाट लेना है। देखिए इसी तरह से कपड़े को छाट लेंगे और जो हमारा प्रिंसेस कट का पार्ट है उसको अलग कर लेना है। अब सभी पार्ट हमें नेट के फैब्रिक के साथ और मेन फैब्रिक के साथ कट करना है। तो सभी पार्ट कट करते वक्त हाफ इंच बढ़ाकर ही कट कर लीजिएगा और नेक को भी कट कर लेंगे। देखिए इसी तरह से बैक पार्ट मैं नेक्स्ट वीडियो में लेके आऊँगी डिजाइन के साथ। देखिए सभी पार्ट मैंने कट कर लिए हैं। अब इसकी हम स्टिचिंग देखेंगे। तो सबसे पहले नेट का फैब्रिक नीचे रखना है, उसके ऊपर हमें मेन फैब्रिक का फैब्रिक रखेंगे और उसके ऊपर हम अस्तर का फैब्रिक रखेंगे। तो अस्तर के फैब्रिक के बराबर से हमें तीनों फैब्रिक अटैच कर लेने हैं। देखिए इसी तरह से अस्तर के फैब्रिक के बराबर से ही हमें स्टिच कर लेनी है। अस्तर का फैब्रिक हमने मेजरमेंट के हिसाब से कट किया है। बाकी बाकी फैब्रिक हमें कट करते वक्त हाफ इंच बढ़ाकर ही कट करना होता है। तो देखिए जो फैब्रिक हमारा बाहर की तरफ आ रहा है उसको हमें अस्तर के फैब्रिक के बराबर से ही कट कर लेना है। देखिए इसी तरह से हमारा सामने का पार्ट हमने रेडी करके रखा है और ये फ्रंट ओपन है तो फ्रंट की तरफ से हमें हाफ इंच पर ऐसे सीधे स्टिच कर लेनी है। कट करने के बाद हमारा फैब्रिक इधर उधर ना हो जाए इसलिए। अब जो साइड का पार्ट है उसको भी हमें तीनों फैब्रिक एक साथ अटैच कर लेने हैं। अस्तर के फैब्रिक के बराबर से ही स्टिच कर लेंगे और जो हमारा मेन फैब्रिक और नेट का फैब्रिक बाहर की तरफ आ रहा है उसको हमें अस्तर के फैब्रिक के बराबर से ही कट कर लेना है। देखिए इसी तरह से दोनों पार्ट हमें रेडी कर लेने हैं। अब हमने जो सेंटर से कट कर लेंगे। कट करने के बाद हमें अटैच कर लेना है। जो हमारा प्रिंसेस कट का पार्ट हमने कट करके रखा है उसको अटैच कर लेना है। तो प्रिंसेस कट पार्ट अटैच करते वक्त, जॉइन करते वक्त हमेशा नीचे से ही जॉइन कर लीजिएगा। आर्म होल की तरफ से हमारा कम ज़्यादा हो तो आर्म होल की गोलाई में हम उसको छाट सकते हैं, इसलिए आर्म होल की गोलाई हम स्टिचिंग के बाद देते हैं। देखिए इसी तरह से हमारा एक हो चुका है। अब हम आर्म होल की गोलाई दे देंगे। पौने एक इंच अंदर की तरफ लेते हुए आर्म होल की गोलाई दे देनी है। देखिए इसी तरह से पार्ट हमारा रेडी हो चुका है। अब सेंटर से हमें छोटा डाट दे देना है। तो हाई हुक की तरफ से हम दोनों सेंटर से बराबर से हमें एक डाट दे देंगे हाफ इंच का।
देखिए, इसी तरह से हमारा रेडी हो चुका है। अब नीचे से हम कमर पट्टी अटैच कर लेंगे। तो हाफ इंच का मार्जिन कवर करते हुए हमें सीधे में कमर पट्टी अटैच कर लेनी है और पूरे कमर पट्टी को छोटे कट्स लगाएंगे। पट्टी को पलटाते हुए पट्टी के ऊपर से हमें स्टिच कर लेनी है और पट्टी को फोल्ड करते हुए कॉर्नर की स्टिच कर लेंगे। अब जो फैब्रिक हमारा बाहर की तरफ आ रहा है उसको हमें कट कर लेना है और पूरे फैब्रिक को पलटाते हुए एक रोप स्टिच कर लेंगे। बाद में हम ये रोप स्टिच निकाल लेंगे। अब हमें हाई की पट्टी अटैच कर लेनी है। तो हाई की पट्टी हमेशा मेन फैब्रिक की ही लीजिएगा। तो देखिए, मैंने ये पट्टी ली है। जो हमने हाई हुक के लिए हाफ इंच बढ़ा कर लिया था उसी मार्जिन को कवर करते हुए हमें पट्टी अटैच कर लेनी है और पूरे पट्टी को छोटे कट्स लगाएंगे और पौना एक इंच बाहर की तरफ निकालते हुए हमें ये पट्टी को फोल्ड कर लेना है और एक फिनिशिंग की स्टिच दे देंगे। अब एक पैर का मार्जिन रखते हुए एक स्टिच और कर लेनी है। देखिए, इसी तरह से दूसरे पार्ट को हमें हुक की पट्टी अटैच कर लेनी है। तो हुक की पट्टी हमेशा अस्तर की फैब्रिक की ही लीजिएगा, ये अंदर की तरफ जाती है पूरी। और जो हाफ इंच हमने हाई हुक के लिए छोड़ा था उसी मार्जिन को कवर करते हुए पट्टी को अटैच कर लेना है और पट्टी को पलटाते हुए पट्टी के ऊपर से हमें स्टिच कर लेंगे और पट्टी को फोल्ड करते हुए कॉर्नर की स्टिच कर लेनी है। देखिए, इसी तरह से पट्टी को फोल्ड करते हुए कॉर्नर की स्टिच कर लेंगे और जो फैब्रिक बाहर की तरफ आ रहा है उसको हमें कट कर लेना है और पूरे पट्टी को फोल्ड करते हुए एक रोप स्टिच कर लेंगे। आप चाहे तो फाइनल स्टिच भी कर सकते हैं। देखिए, इसी तरह से रोप स्टिच कर लेनी है। अब दोनों हाई हुक की पट्टी हमें चेक कर लेनी है, उसके बाद ही हम नेक रेडी करेंगे। देखिए, इसी तरह से दोनों पार्ट रेडी हो चुके हैं। हाई हुक की पट्टी हम चेक कर लेंगे, कम ज़्यादा हो तो नेक रेडी करने से पहले उसको छाट सकते हैं। अब तिरछे में मैंने पट्टी ली है नेक के लिए। तो देखिए, एक पैर का मार्जिन रखते हुए पट्टी को अटैच कर लेना है और कॉर्नर से पट्टी को फोल्ड कर लेंगे और पूरे नेक को हमें ऐसे छोटे कट्स लगाएंगे। पट्टी को पलटा छोटे कट्स लगा लेने हैं, सिलाई ना कटे उसका ध्यान रखें। अब पट्टी को पलटाते हुए पट्टी के ऊपर से हमें स्टिच कर लेंगे और पट्टी को फोल्ड करते हुए कॉर्नर की स्टिच कर लेनी है। देखिए, इसी तरह से पट्टी को फोल्ड करते हुए कॉर्नर की स्टिच कर लेंगे। अब जो फैब्रिक हमारा बाहर की तरफ आ रहा है, सिलाई के बाहर आ रहा है, उसको हमें कट कर लेना है और पूरे पट्टी को फोल्ड करते हुए एक रोप स्टिच कर लेंगे। देखिए, इसी तरह से पूरे पट्टी को फोल्ड करते हुए रोप स्टिच कर लेनी है। बाद में हम सुई धागे से उसको स्टिच कर लेनी लेंगे। देखिए, इसी तरह से दोनों पार्ट मेरे रेडी हो चुके हैं। आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट में बताइए। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो लाइक शेयर ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।